तो आज हम ये casio 9000 in और roland XPS 10 इन दोनों में डिफरेंस करेंगे। जो मैं मेरा पिछला वीडियो था उसमें मैं इसको अनबॉक्स किया था और थोड़ा बहुत डिफरेंस किया था, लेकिन आज टोटल मतलब पूरा ओवरव्यू देखेंगे और दोनों में अंतर काफ़ी डीप अंतर करेंगे ताकि आपको पता चल जाए कि क्या roland XPS 10 इससे बेहतर है या 9000 in इससे बेहतर है, या दोनों एक दूसरे के समान हैं, या हमें ये लेना चाहिए और या तो हमें ये लेना चाहिए। दोस्तों वो आपका सब कन्फ्यूज़न आज दूर हो जाएगा। तो चलते हैं, फिर देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे प्राइस की। प्राइस दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। ये आपको तेईस हज़ार तक, तेईस हज़ार सात सौ रुपये का अमेज़ोन पे दिखा रहा है, तो आपको दुकानदार वाले तेईस हज़ार, साढ़े बाईस, तेईस तक मैक्सिमम साढ़े बाईस तक, इससे नीचे दुकानदार वाले नहीं देते हैं। और roland XPS 10 की जो अभी प्राइस चल रही है वो तिरपन हज़ार से लेके पचपन हज़ार के बीच में चल रही है। दुकानदार आपसे तिरपन, साढ़े तिरपन, चौवन, पचपन, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते। साढ़े बावन तक इसकी आ, कम से कम प्राइस साढ़े बावन तक हज़ार है इसकी, साढ़े बावन हज़ार या तिरपन हज़ार, पचपन हज़ार तक इसकी प्राइस है। तो दोनों में लगभग क्या कहते हैं, आधे आधे का फ़र्क है लगभग। इस ये इससे जस्ट डबल है, ये इसकी इस प्राइस इसकी जस्ट डबल है। तो ये हो गई प्राइस की बात। अब देख लेते हैं कि इसके फंक्शन में, इसमें दो स्पीकर मिलते हैं आपको, दोनों स्पीकर। इसमें कोई स्पीकर नहीं मिलता है। इसका एडवांटेज ये होता है कि आप इसको कहीं भी ले जा कर के प्ले कर सकते हैं और इसको आप जब ले जाएंगे तो आपके साथ में एक स्पीकर जाएगा। ये चीज़ हो गई। और इस साथ साथ स्पीकर को भी आप पावर देना पड़ेगा। दो चीज़ हो गई है। तीसरी चीज़ आती है ऑक्स इन। ऑक्स इन का ये मतलब होता है कि इसमें हम कोई चीज़ बाहर से कोई भी ऑडियो इसमें प्ले कर सकते हैं। जैसे लाइक this mobile से के थ्रू हम अपने इसमें आ, कोई भी मोबाइल में गाना प्ले करते हैं, केबल के थ्रू इसमें यहाँ पे स्लॉट दिया गया है, केबल के थ्रू हम इसमें उसको लगा देंगे और वो जो मेरे मोबाइल में गाना बज रहा है वो इसमें बजने लगेगा इसके स्पीकर के थ्रू। और मान लीजिए आप मोबाइल में क्या कहते हैं ट्रैक डाउनलोड किए हैं जिसमें वोकल का पार्ट नहीं रहता है, बाकी सब पूरा पार्ट रहता है, तो आप वोकल का पार्ट आप पियानो से आप प्ले कर सकते हैं। That is ये चीज़ है। और ऑक्स इन इसमें roland XPS 10 में नहीं है, roland XPS 10 में ऑक्स इन नहीं है। आ, दूसरी चीज़ अब आती है, अगली चीज़ हेडफोन जैक। आपके पास मोबाइल वाला हेडफोन है तो मोबाइल वाला हेडफोन का जैक इसमें लगा दीजिएगा आप। इसमें लगाने के बाद आप इसमें हेडफोन में लगा देंगे। और यही क्या कहते हैं, देखिए ये बड़ा वाला जिसमें लीड लगती है, जो बड़ी वाली लीड रहती है, ये जो है स्लॉट दिया गया है दोनों में, आप दोनों में हेडफोन लगा सकते हैं, इसमें भी इसमें भी। फंक्शन की बात कर रहे हैं, धीरे धीरे सारी चीज़ें आएंगी। तो एक बार में आप सोचते होंगे कि सब कुछ बता दें तो पॉसिबल नहीं है, थोड़ा थोड़ा सब कुछ लीजिए।
फंक्शन की बात चल रही है, इसके बाद rhythm, tone, कितनी जगह इसमें है, कितनी इसमें जगह है, सारी चीज़ें मैं क्लियर करता जाऊंगा। तो इसमें आप फ़ोन, हेडफोन से क्या कहते हैं कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें मैं ये लगा दे रहा हूँ, ठीक है, इसमें मैंने ये लगा दिया है। तो दोस्तों दोनों में हेडफोन है। अब आती है अगली चीज़, माइक। माइक, ये वाला माइक, इसको हम लोग बोलते हैं डायनेमिक माइक। इसमें जो तार लगता है वो तार लगता है, और लगाने के बाद आप इसमें माइक लगा सकते हैं। माइक लगाने के बाद casio 9000 in में आप माइक लगा सकते हैं। माइक लगाने के बाद कोई भी गाना rhythm प्ले करके कुछ भी गा सकते हैं। माइक roland XPS 10 में नहीं लग सकता, इसमें कोई स्लॉट नहीं है माइक लगने का। तो दोस्तों इसमें माइक नहीं लगता है, इसमें आप माइक लगा करके यहाँ माइक का वॉल्यूम दिया है, कम ज़्यादा कर सकते हैं और उसमें इफ़ेक्ट भी डाल सकते हैं। ये चीज़ें हो गई हैं आपकी, क्या कहते हैं, casio 9000 in में आप माइक लगा सकते हैं, roland XPS 10 में माइक नहीं लगा सकते। पैडल, पैडल मीन्स, पैडल का जब भी कोई नाम आता है, पैडल मीन्स पैर से, कोई भी चीज़ जो पैर से हम कंट्रोल करते हैं उसे पैडल बोलते हैं। मतलब अगर हमें वॉल्यूम कंट्रोल करना है तो पैडल इसमें भी दिया गया है, इसमें भी दिया गया है, दोनों में आप पैडल लगा सकते हैं। जैसे दोनों हाथों से कीबोर्ड प्ले करना है और पैर से अपने वॉल्यूम को कंट्रोल करना है, तो दोनों में पैडल दिया गया है। आप इसमें भी पैडल यूज़ कर सकते हैं, इसमें भी पैडल यूज़ कर सकते हैं, दोनों में। कंप्यूटर से कनेक्ट, आप इस कीबोर्ड को कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं और इस कीबोर्ड को भी कंप्यूटर से कनेक्ट कर सकते हैं। दोनों में स्लॉट सेम दिया गया है। कंप्यूटर से कनेक्ट करने का यहाँ पे स्लॉट दिया गया है और इसमें भी स्लॉट दिया गया है कंप्यूटर से कनेक्ट करने का, 9000 IN में भी और roland XPS 10 में भी। और इसके बाद आता है पेन ड्राइव। दोनों में आप पेन ड्राइव लगा सकते हैं, इसमें भी पेन ड्राइव लग जाएगी, इसमें भी पेन ड्राइव लग जाएगी, दोनों में। कंप्यूटर से कनेक्ट पेन ड्राइव इसमें भी है, कंप्यूटर से कनेक्ट पेन ड्राइव इसमें भी है। अगला चीज़ है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, हाँ, तो अब ये इसमें इंपॉर्टेंट क्या है कि इसमें tone स्पेस कितना है, इसमें tone स्पेस कितना है, इसमें tone स्पेस कितना है, कंपनी हमें tone कितना देती है और हम अलग से tone इसमें कितना डाल सकते हैं, इसमें कंपनी tone कितना देती है, अलग से हम इसमें कितना tone डाल सकते हैं, दोनों में स्पेस कितना है tone की। कंपनी इसमें 800 tone देती है, इसमें 12 या साढ़े बारह सौ tone देती है, इससे ज़्यादा भी थोड़ा बहुत ज़्यादा है, लगभग 1300 के नियर अबाउट इसमें tone देती है, इसमें 800 tone देती है। कंपनी इसमें 800 tone देती है, इसमें 1300 नियर अबाउट 1300 देती है और 800 में 43 इंडियन tone देती है और इसमें आपको लगभग डेढ़ सौ इंडियन tone मिलते हैं, डेढ़ सौ, इसमें तिरालीस, इसमें डेढ़ सौ, ठीक है। ये तो कंपनी की बात हो गई है। अब कंपनी कहती है कि आप इसमें अलग से tone डाल सकते हैं, तो इसमें हम कितना tone डाल सकते हैं, कंपनी हमें कितनी जगह देती है roland sorry Casio 9000 I N में और roland XPS10 में कितनी जगह देती है कि हम इसमें इंडियन tone मतलब खुद से बना के या ख़रीद करके डाल सकते हैं। तो इसमें आप रोल casio 9000 I N में सिर्फ और सिर्फ आप 100 tone डाल सकते हैं बस, इससे ज़्यादा एक भी ज़्यादा नहीं, निन्यानवे सौ, इसमें 100 की जगह है। 100 tone आप ख़रीद करके या आप खुद एडिट करके इसमें सेव कर सकते हैं। उसमें आप यूज़र में, यूज़र मीन्स जो हम लोग यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग बना सकते हैं tone को, मतलब casio 9000 I N में सिर्फ और सिर्फ हंड्रेड, वन हंड्रेड यानी 100 tone इसमें आप डाल सकते हैं। 100 के अलावा 101 जो tone आएगी वो नहीं जाएगी इसमें। roland XPS10 में 128 tone जाती है। आपके roland XPS10 में 128 tone, मैक्सिमम 128 tone का बैकअप बनता है, उससे कम भी बनता है, 128 tone से ज़्यादा बैकअप नहीं बनता है। तो 8 tone इसमें ज़्यादा, सॉरी 28 tone इसमें ज़्यादा जाती है। ये चीज़ हो गई है। अब आती है rhythm की बात। casio 9000 I N में आपको 250 rhythm मिलती है, 250 rhythm, ध्यान दीजिएगा 250 rhythm, जिसमें उनतालीस इंडियन rhythm रहेंगे, बाकी सब वेस्टर्न rhythm रहेंगे। और roland XPS10 में आपको 500 rhythm मिलती है, 500 rhythm, वो भी आपको, और 150 rhythm आपको मिलेगी इंडियन। अब बात आती है कि इसमें हम कितना rhythm डाल सकते हैं। कंपनी हमें rhythm का भी स्पेस देती है कि आप कीबोर्ड में अलग से rhythm डाल सकते हैं, दोनों कीबोर्ड में। अब हम कितना rhythm डाल सकते हैं वो देखते हैं कि इसमें कितना स्पेस है rhythm डालने का और इसमें कितना स्पेस है rhythm डालने का। तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है rhythm और tone. ज़्यादा rhythm ज़्यादा tone होने पर हमारी वैरायटी बढ़ती जाती है, कम tone कम rhythm होने पे हम एकदम आ, क्या कहते हैं वैरायटी कम हो जाती है, लोगों को अधिक से अधिक वैरायटी नहीं दे पाते हैं। तो इसमें ढाई सौ tone है, ढाई सौ सॉरी, तो इसमें ढाई सौ rhythm है। कंपनी हमें ढाई सौ rhythm देती है और कहती है कि भाई इसमें आप सौ rhythm और डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। इसमें आप सौ rhythm डाल सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं डाल सकते हैं। और roland XPS10 company कहती है कि आप इसमें अनगिनत rhythm डाल सकते हैं। आपके पेन ड्राइव में जितनी क्षमता है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का पेन ड्राइव लगा दीजिए और rhythm से भर दीजिए। एक सौ अट्ठाईस जी बी में जितनी भी rhythm आए आप भर दीजिए, roland XPS10 उसको प्ले कर देगा। मतलब इसमें rhythm की आ, वो नहीं है, स्टॉपेज नहीं है। मतलब एक सौ अट्ठाईस जीबी में आप अनगिनत फोल्डर बना दीजिए, एक फोल्डर में छः लूप डालिए, क्योंकि इसमें सिर्फ छः लूप होते हैं, तो एक फोल्डर में छः लूप, इस तरीके से आप हज़ारों फोल्डर बना दीजिए और हज़ारों फोल्डर में आप छः छः लूप डालते जाइए। इस तरीके से छः हज़ार rhythm हो गए। तो इसमें सौ rhythm की स्पेस कंपनी देती है और इसमें अनगिनत rhythm देती है। आप इसमें कुछ भी कितना भी rhythm डालिए, पेन ड्राइव दो सौ छप्पन जी बी का भी पेन ड्राइव लगा दीजिए, काम करेगा दोस्तों। दो जी बी से लेकर के एक सौ अट्ठाईस, दो सौ छप्पन आप लगाएंगे और जितनी भी rhythm आपको डालना है पेन ड्राइव में डाल करके इससे प्ले कर सकते हैं। ये ऑडियो पैड उस rhythm को प्ले करने के लिए पावरफुल है। तो इसमें rhythm की भरमार है, इसमें rhythm स्टॉपेज है। सौ rhythm से ज़्यादा आप बना नहीं सकते, या आपके अंदर जो बनाने की कैपेसिटी है सौ rhythm से ज़्यादा आप बनाएंगे, एक सौ एक rhythm वो सेव नहीं होगा। सौ rhythm के बाद ये बस फुल हो जाएगा, इसमें स्पेस ख़त्म, इसमें स्पेस ख़त्म ही नहीं है। पेन ड्राइव में जितनी जगह है उतना rhythm आपके पास है। तो दोस्तों अगला फंक्शन है इसमें tone editing का। आप अगर इसमें tone एडिट करते हैं या इसमें या इसमें, तो कंपनी कहती है कि जब आप tone एडिट करेंगे इफ़ेक्ट इसमें भी लगते हैं, इफ़ेक्ट इसमें भी लगते हैं। तो दोस्तों अभी मैं सिर्फ इसका बता रहा हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। लोग ख़रीद तो लेते हैं लेकिन पता नहीं रहता कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। तो वो चीज़ मैं पहले आपको बता दूं कि क्या-क्या चीज़ें इसमें हैं, क्या-क्या चीज़ें, कितनी जगह हैं, कितनी इसमें जगह हैं। मेन चीज़ होती है जगह की, ज़्यादा जगह है तो आप ज़्यादा चीज़ यूज़ करेंगे, कम जगह है तो कम चीज़ यूज़ करेंगे। तो tone एडिट की जहाँ बात आती है, जब हम लोग tone एडिट करते हैं roland XPS 10 में या casio 9000 in में, तो जब भी हम कोई भी tone प्ले करते हैं लाइक this piano, अगर हम पियानो प्ले कर रहे हैं, पियानो प्ले करते हैं तो सिंगल tone पियानो होती है, उसमें अगर जब हम एडिट करते हैं तो कंपनी हमें एक tone और उसके पीछे मतलब एक लेयर और चढ़ाने के लिए उसमें देती है कि भैया आप इसमें एक tone और इसके साथ में बजा सकते हैं। मतलब एक tone और लगा करके इसमें एक बार में अगर प्ले करेंगे तो दो tone प्ले होगी, या आप एक tone पियानो लगा लीजिए या एक, एक tone स्ट्रिंग लगा लीजिए, दोनों साथ में प्ले होंगे। लेकिन वही बात आती है roland XPS 10 की। roland XPS 10 में कंपनी कहती है कि आप जब tone एडिट करिए तो tone एडिट करते समय आप इसमें 16 लेयर चढ़ा सकते हैं, इसमें दो लेयर, इसमें 16 लेयर। मतलब अगर हम एक बटन प्रेस करेंगे तो 16 tone साथ में बजेगी, इसमें एक बटन प्रेस करेंगे तो दो tone साथ में बजेगी। यही रीज़न होता है जो roland XPS 10 जो बड़े-बड़े कीबोर्ड होते हैं उनका आउटपुट भर के आता है। रीज़न क्या है कोई किसी को पता नहीं है। रीज़न मेन यही है कि जहाँ दो tone बजेगी वहाँ पर tone हल्का बजेगा, और जहाँ पे 16 tone बजेगी एक बार में तो वहाँ की जाहिर सी बात है tone भारी और भर के आएगी। tone हल्का बजना भारी बजना, दमदार बजना, मेन यही रीज़न है। इफ़ेक्ट सब में लगते हैं, cut off, resonance, reverb, delay, chorus सब में लगते हैं। आप अपने इच्छा अनुसार सब में लगा सकते हैं, लेकिन जब tone आप प्ले करेंगे इसमें सिर्फ एक बार में दो tone प्ले होगी, इसमें एक बार में सोलह tone, मतलब सोलह tone की लेयर लगी रहती है। जब हम एक tone प्ले करते हैं, एक नोट प्ले करेंगे तो सोलह tone बजेगी साथ में। आप पाँच छः आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितनी लेयर चढ़ा सकते हैं। ठीक है, इसमें दो लेयर चढ़ेगी, इसमें सोलह लेयर, तो जहाँ सोलह लेयर प्ले होगी, आप ये मान के चलिए दो आदमी जहाँ बोलेंगे, जहाँ सोलह आदमी बोलेंगे एक साथ में, तो दोनों की आवाज़ में दमदारी किस में रहेगी? जहाँ सोलह आदमी बोल रहे हैं वहाँ दमदारी ज़्यादा रहेगी, जहाँ दो आदमी बोल रहे हैं वहाँ दमदारी कम रहेगी। मेन रीज़न यही होता है, roland के जितने भी कीबोर्ड होते हैं उसमें tone इतनी अच्छी क्यों बजती है, रीज़न यही है कि जब भी tone एडिट किए जाते हैं उसमें लेयरिंग काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि कंपनी हमें देती है कि आप 16 लेयर इसमें चढ़ा करके एक बार में प्ले कर सकते हैं, मतलब एक बार में आप 16 tone प्ले कर सकते हैं। ये casio में, ये casio 9000 I N में सिर्फ दो tone, मतलब आप कंपनी कहती है कि आप दो tone से ज़्यादा लेयर नहीं कर सकते हैं, आप इसमें दो tone चढ़ाइए बस, उसको एडिट करिए। हाँ, दो tone से भी tone अच्छे बनते हैं, लेकिन जहाँ क्वालिटी की बात आती है, जहाँ आवाज़ की बात आती है, जहाँ हैवीनेस की बात आती है, वहाँ roland हैवी और दमदार पड़ जाता है, ये डल पड़ जाता है। tone के मामले में दोस्तों यही मेन रीज़न है और कोई रीज़न नहीं है। कीबोर्ड ये भी है, कीबोर्ड ये भी है, तो डेप्थ किसमें ज़्यादा है tone की? roland XPS 10 में। casio में डेप्थ tone कम है क्योंकि लेयरिंग कम है, लेयरिंग ज़्यादा है। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे फिर से आपके लिए, इसको हम दोनों को प्ले करके दिखाएंगे, tone और rhythm, दोनों के tone और rhythm प्ले करके दिखाएंगे कि इन दोनों के rhythm में अब क्या आउटपुट आता है। धीरे-धीरे वीडियो बनाएंगे और धीरे-धीरे आपको पूरे कीबोर्ड के बारे में मैं एकदम पूरा सारी फंक्शन को बता दूंगा। तो नेक्स्ट टाइम हम जो वीडियो बनाएंगे casio 9000 I N और roland XPS 10 दोनों को प्ले करके दिखाएंगे और आप उसको खुद जज कर लेंगे कि हाँ दोनों में कौन सा बेस्ट है। प्राइस का बहुत डिफरेंस है तो क्वालिटी की भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगी। ऐसा नहीं है कि casio 9000 I N बहुत अच्छा है या roland XPS 10। भाई जो अच्छा रहेगा उसे आदमी अच्छा बोलेगा, जो कम अच्छा रहेगा उसे कम अच्छा बोलेगा। मेरे रिव्यू के हिसाब से अगर आप हमसे पूछेंगे तो roland XPS 10 quality के मामले में बहुत ज़्यादा दमदार है, ये casio 9000 I N function के मामले में बहुत ज़्यादा दमदार है। तो फंक्शन और क्वालिटी दोनों डिपेंड करते हैं कि आपको चाहिए क्या, प्रोग्राम में आपको क्या चाहिए, फंक्शन या क्वालिटी। फंक्शन लेना है तो आप casio 9000 I N लीजिए, इसमें बहुत फंक्शन है। क्वालिटी लेना है आप roland XPS 10 लीजिए, इसमें बहुत क्वालिटी है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नए वीडियो नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।